So hey guys welcome back to another video और आज की वीडियो में हम बात करेंगे Nokia 5.1 Plus के screen mirroring और screen casting feature के बारे में तो चली जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं तो friends यह है मेरा iFalcon Smart TV और यह है मेरा Nokia 5.1 Plus phone और इसके screen को mirror करने के लिए हमें जाना होगा यहां पर settings में, connected devices में और यहां पर आपको एक option दिखाई दे रहा होगा connection preferences का और यहां से आपको select करना है wireless display को और यहां पर आपको अपने TV के नाम पर tap करना है मेरे TV का नाम है Android TV तो उस पर हम tap करते हैं और आप देखिए जो मेरे Nokia 5.1 Plus की screen है वो TV की screen पर mirror हो चुकी है तो screen को mirror करने का यह process काफी easy है और इसके इलावा यदि तो आप अपने Amazon Fire TV Stick या फिर किसी और non Android Smart TV पर अपने Nokia 5.1 Plus की screen या फिर किसी और Nokia device की screen को mirror करना चाते हो तो ऐसे में process थोड़ा सा different रहेगा और मेरे इस फाले TV पर मैंने connect किया है Amazon Fire TV Stick को और इस पर अपने Nokia phone की screen को mirror करने के लिए हमें जाना होगा इसकी settings में और वहां से पहले हमें इसके wireless display option को enable करना पड़ेगा तो यहां से कर देता हूँ मैं wireless display function को enable और उसके बाद हमें फिर से जाना होगा Nokia 5.1 plus की screen पर settings में यहां पर आपको option दिखाई दरा होगा connected devices का और फिर tap करना है connection preferences और wireless display पर और फिर यहां पर आपको अपने device का नाम शो हो जाएगा और इस पर tap करने पर आपके phone की screen आपके Amazon Fire TV Stick पर mirror हो जाएगी तो friends इन दोनों ही तरीकों से आप अपने device की accordingly अपने phone की screen अपने TV पर mirror कर सकते हो अब चलिए हम चलते हैं gallery में और यहां से मैं आपको कुछ pictures दिखाता हूँ और picture भी हमारी हो चुकी है open अब करते हैं phone को rotate और आप देखिए काफी अच्छी तरह से है जो mirroring यहां पर काम कर रही है हाला कि यहां पर हलका सा delay जो है वो देखने को मिल रहा है लेकिन फिर भी यह काफी अच्छी से जो है वो काम कर रहा है तो चलिए हम मैं आपको एक video प्ले करके दिखायाता हूँ और select करता हूँ मैं इस list में से एक video अब हम यह वाली video प्ले करके दिखते हैं और यहां पर भी आप देख सकते हो एक noticeable delay हमें दिखाया दे रहा है और हाला कि हमें यहां पर थोड़ा सा delay देखने को ज़रूर मिलता है लेकिन video playback में किसी भी जरा का lag नहीं है वीडियो काफी smoothly और काफी अच्छे से यहां पर play हो रही है आप एक बार अच्छे से देख लीजिए वीडियो playback में किसी भी तरह का lag नहीं है तो friends screen mirroring feature के बाद अब हम बात करते है screen casting feature की और यह screen casting feature आपको अपनी सबी google apps पर मिल जाएगा जैसे की YouTube और photos app और उसके इलावा आपको यह popular app host star पर भी casting का option मिल जाता है तो चली सबसे पहले तो मैं आपको YouTube की screen को cast करके दिखायता हूँ और यहां से मैं search करता हूँ एक वीडियो को जिसे मैं cast करना चाता हूँ तो इस list में से मैं एक वीडियो को search करता हूँ जैसे कि मैं इस वाली वीडियो को यहां पर cast करना चाता हूँ तो आप अब यहां पर देख सकते हो वीडियो के उपर आपको एक चोटा सा icon दिखाई दे रहा होगा आपको इस icon को tap करना है और अपने TV के नाम को select करना है आपकी वीडियो आपकी TV की स्क्रीन पर cast हो जाएगी तो यहां पर आप देख सकते हो कि जो वीडियो है वो cast हो चुकी है और उसके इलावा जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हमें Google Casting का option Google Photos अब में मिल जाता है और यहां से हम अपनी photos और वीडियो को फोन और TV दोनों ही एकी network से connected हो मतलब की सेम ही Wi-Fi पे connect हो और यहां उसके इलावा जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप अपने होट स्टार एप की स्क्रीन को भी अपने TV स्क्रीन पर डिरेक्ट पर cast कर सकते हो और यहां पर आपको ऊपर casting आइकन दिखाई दे रहा होगा आपको इस पर tap करना है और यहां से अपने TV के नाम को select करना है फिर उसके बाद आपके TV पर hot star जो एप है वो open हो जाएगी और जैसे कि आप देख सकते हो hot star जो एप है हमारी वो open हो चुकी है और यहां पर लिखा आ रहा है ready to cast और फिर उसके बाद आप अपने phone की screen पर यह जो content available है किसी पर भी tap करके अपने TV की screen पर इसे cast कर सकते हो तो फ्रेंट जिस तरह से आप अपने Nokia phone की screen को TV पर mirror या फिर cast कर सकते हो और फ्रेंट जे कुछ था आपकी इस वीडियो में I hope आपको इस वीडियो पसंद आई हो अगर आपको इस वीडियो पसंद आई तो प्लेज़ें से लाइक और शेयर जरूर करना हम मिलेंगे किसी ओर वीडियो में तब तक के लिए बाई